सिधे ले चलते हैं आपको संग प्रमुग मोहन भागवत के पास जो इस वक्त कुछ कह रहे हैं बारतीय महिला परिशत इंडियन मुमेंस कान्फरेंस की उस समय की अध्यक्षा राजकुमारी अमुरुत कौर भी यहां के शिबिर में आ चुकी है दिसंबर 34 में शिबिर हुआ था उसमें भी अध्यक्षता ऐसी एक महिला नहीं की थी और तब से चलता आ रहा है इमर्जेंसी के बाद अकोला शहर के भी एक उत्सव की अध्यक्षा मैं वह आप रचा रखता उस समय तो कुमुत्ता ही रांगने करजी अवरंगाबाद की रहने वाली उन्होंने विजया रश्म उत्सव का प्रमुकतिती पद्भूशित किया था क्योंकि संपूर्ण समाज को संगठिक करना है तो समाज तो दोनों से बंता है हमारे यहां या दुरुष्टी है पुरुष श्रेष्ट की महिला श्रेष्ट है इसा वाद हम नहीं करते क्य melee है कुर्ओं कि हम यह जानते है कि दोनों के बिना समाज नहीं बनता, दोनों के बिना सुर्ठी नहीं होती, ये दोनों परस्पर पूरक है, ये हमारी भारतिय दृष्टी है, दोनों का काम है और दोनों का काम परस्पर पूरक है, इसलिए व्यक्ति निर्मान का काम करने हमाली शाखा हैं तो संग की अलग रा समाज के बाकी सारे कामों में पुरुष्ट महिला एकत्र मिलकर काम करते हैं यह चलते आ रहा है कि डॉक्टर साब के समय की जो परिस्थिती थी उस समें व्यक्ति निर्मान के काम के लिए दो संगटन हो गए लेकिन बाकिसे भी कामों में सम्मिल कर काम करते हैं कि यह पूरक्ता की दृष्थ्थी है तो संख्या की दृष्थी से आधा भाग हमारे समाज का मात्रु शक्ति का है उसकी उपेक्षा नहीं की जा सकते हैं उनको भी सशक्त करना पड़ेगा हमारे यां उनको माता मानते हैं वत्सलता उनका गुण है जगजननी के रूप में उनकी कलपना करते हैं लेकिन ऐसी कलपना करते करते क्या हमको विस्मृती हो गई पता नहीं हमने उनकी सक्रियता के दायरे को सिमित कर दिया और बाद में जो विदेशी आक्रमण हुए उन आक्रमणों की परिस्थिति में उनकी सुरक्षा के नाम पर इस बंधन को एक वैधता प्रदान हुई आक्रमण की परिस्थिति चली गई लेकिन बंधन हमने कायम रखे उनको कभी मुक्त नहीं किया उनको जगत्यनने माना ठीक है लेकिन इसका मतलब उनको पूजा घर में बंध करके रखे बाहर ना अने दे यह ठीक नहीं है एक तो उनको जगत जनी निम्यान के पुजा घर में बन करते अथ्वा द्वितिय दर्जे का मान कर घर में बन करके रख देते ये दोनों अतिवाधिताओं को छोड़ कर मात्रु शक्ति को सशक्त बनाना प्रबुद्ध बनाना उनको बराबरी के अधिकार से सर्वजरी कारियों में परिवार के कारियों में सर्वत्र निर्णई की स्वतन्रता और निर्णई में बराबरी की साजेदारी देते हुए सक्रिय करना इसके अवश्यक्ता है 2017 में विवित संगटोनों में काम करने वाली और हमारी महिला कार्यकरताओं ने सारे भारत का एक बहुत बड़ा मात्रुशिक्ति का सर्वे किया था सब प्रकार की महिला उसमें उन्होंने सर्वे मिली थी यहने सन्यासिनियों से लेकर तो बड़े-बड़े उद्योग चलाने वाली महिलाओं तक सब को उसमें लिया था भारत वर्ष में महिलाओं का इतना समग्र सर्वे क्षण यह पहली बार हुआ है वो सर्वे प्रसिप्द भी हुआ उस सर्वे को सरकार के पास भी दिया गया दिली में ही उसका लोकारपन निर्मला जी सीता रामन जी के हस्ते हाथ में हुआ था में था वहाँ पर उस सर्वे के निश्कर्श अभी यही है जो सब पुरुष कर सकता है मात्रुशिक्ति कर सकती है मात्रुशिक्ति जो सब कर सकती है वो सब काम पुरुष नहीं कर सकते इतनी उनकी शक्ति है और इसलिए उनको इस प्रकार प्रबुद्ध बनाना, सशक्त बनाना, उनका सशक्ती करन करना, उनको काम करने की स्वतंडरता देना और कारियों में बराबरी की साभागिता देना दुनिया भर में जो व्यक्तिवादी और स्त्री मुक्तिवादी अंदोलन चलते हैं, उनके पाचवे फेश के बाद अब छेवा पेच चल रहा है, उसमें वो भी अपने दुरुष्टिकों को अनुभवों से मोड़ कर इसी रास्ते पर आ रहे हैं और इसलिए उस मात्रु शक्ति के जागरण का महत्वपुर्ण काम अपने परिवार से प्रारम्ब करते हुए, सारवजनिक कारियों में संगठन संस्थाओं में भी उसको लागू करते हुए, हमको समाज के पास ले जाना पड़ेगा, क्योंकि बिना उनके सहबाग से पूर्ण समाज की संगठीच शक्ति खड़ी नहीं होगी, और पूर्ण समाज की संगठीच शक्ति जब काम करने लगेगी, तब अपने देश के नवोत्थान के सारे प्रयास पूर्ण सफल होगी, तब तक नहीं होगी.